Instant loan आपको चाहिए तो प्ले स्टोर में देखिए बहुत सारा LOAN APP है। आपको कैसे पता चलेगा जो इंस्टेंट पैसे आपको बैंक अकाउंट में मिल जाए, वो भी एक दो तीन नहीं 9 मंथ का ईएमआई बन के आपको पैसे मिलेगी। देखिए मैं स्क्रीन पर दिखा देता हूँ, पंद्रह हजार का मुझे लोन मिला है और मैंने जैसे विड्रॉल किया मुझे 9 मंथ का ईएमआई कन्वर्ट होकर पैसे मिल चुकी है। देखिए देखिए प्ले स्टोर में बहुत सारा ऐप है, सारा आरबीआई के गाइडलाइन को फॉलो करते हैं जितना एनबीएफसी फाइनेंस बैंक है, और जो लोन देती है आपको दस हजार पंद्रह हजार लोन देती है। देखिए इसमें 3 मंथ या 5 मंथ का ईएमआई बनती है। देखिए आज मैं जो ऐप बताने वाला हूं, देखिए पंद्रह हजार लोन में मुझे 9 मंथ का ईएमआई बन चुकी है और हर महीने मुझे उन्नीस सौ रुपया हर महीने देना पड़ेगा। देखिए सबसे बेस्ट ऐप है, आपको ईएमआई में कन्वर्ट करके दे सकते हो। देखिए आपको पंद्रह हजार तो लोन मिल जाती है, दूसरे कई ऐप में आपको 5 मंथ या 3 मंथ का ईएमआई कन्वर्ट हो जाती है, आपको बहुत सारा टेंशन आ जाती है क्योंकि देखिए छोटा अमाउंट होगा जितना मंथ का आपका ईएमआई कंप्लीटली कर सकते हो। ये कौन सा ऐप है, जैसे मैं विड्रॉल करके ले चुका हूं 9 मंथ का ईएमआई और इंस्टेंटली पैसे बैंक अकाउंट में मिल चुके हैं। सारा प्रोसेस बताते हैं, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपको प्ले स्टोर में जाना है, देखिए मनी व्यू ऐप है उसको डाउनलोड कर देना। जैसे डाउनलोड करेंगे इसको लॉग इन करना बहुत आसान है, आपको फोन नंबर में लॉग इन हो जाएगा। देखिए इसमें मैं 3 बार लोन ले चुका हूं, आपको फिर से दिखा रहा हूं। आपको पंद्रह हजार मुझे लोन अभी मिली है, अप्रूवल मिला है, मैं बैंक अकाउंट में इंस्टेंट लेके दिखाऊंगा और 9 मंथ का ईएमआई बने। कैसे लेना है देखिए, आपको फर्स्ट जो इसका इस तरह स्क्रीन दिखा होगा, आपको अप्लाई नाउ में क्लिक करना है। आपको जैसे अप्लाई नाउ में क्लिक करेंगे देखिए आपको यहाँ दिखाया इनकम आपको 3 लाख के ऊपर होना चाहिए, जो भी साल का इनकम, ठीक है। उसमें आपको बॉक्स में टिक लगाना है, नेक्स्ट में प्रोसेस में क्लिक कर देना। देखिए इस तरह से प्रोसेसिंग होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देखिए जैसे कंटिन्यू कर देंगे आपको यहाँ पर अमाउंट देखने लगेगा, आपको अप्रूवल कितना मिला है। देखिए मुझे 5000 से लेके 15000 का अमाउंट दिखा रहा है, इसके अंदर से आपको जितना चाहिए उतना ले सकते हो, ठीक है। मैं अभी 15000 फुल अमाउंट लेना चाहता हूं, आपको जब जरूरत है 5000 या 10000 उसका अंदर से सर्कल के अंदर से उसमें रखना है कितना आपको चाहिए, ठीक है। आपको यहाँ ईएमआई दिखा रही है, 9 मंथ का ईएमआई बन रही है। देखिए जितना सारा थर्ड पार्टी ऐप है आप पता होगा 3 मंथ या 5 मंथ का ईएमआई कन्वर्ट होती है, लेकिन इसमें देखिए मनी व्यू ऐप में 9 मंथ का ईएमआई कन्वर्ट होकर दे सकती हो। देखिए पंद्रह हजार में मुझे पंद्रह हजार में लेना चाहता हूं तो हर महीने मुझे उन्नीस सौ सत्ताईस रुपये देना पड़ेगा, उसमें प्रोसेसिंग फीस कट जाएगी एक हजार एक सौ पचास रुपये, ठीक है। अभी बाकी जो अमाउंट होता है सारा मेरे बैंक अकाउंट में मिलेगी। देखिए सब ऐप में प्रोसेसिंग फीस तो लगता है, और ईएमआई कन्वर्ट 9 मंथ का ईएमआई किसी ऐप में नहीं होती है, सिर्फ मनी व्यू ऐप में इतना सारा बड़ा ईएमआई बन के आ चुकी है। देखिए इसको जब लेना चाहते हो तो बॉक्स में टिक लगा के कंटिन्यू प्रोसेस में करना है। जब आपको नहीं चाहिए तो यहीं से बैक करके रख सकते हो। आपका मेडिकल इश्यू है, कुछ प्रॉब्लम आ सकती है तो आपको इमरजेंसी चाहिए तो इंस्टेंटली अप्लाई करके पैसे ले सकते हो, इंस्टेंटली मिल जाता है, ठीक है। अभी मैं लेना चाहता हूं तो प्रोसेस में जैसे क्लिक करूंगा इस तरह से प्रोसेसिंग होगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पर सारा डिटेल्स आपको फिल करना है, जो भी आपका फैमिली डिटेल्स है, आपका जो भी डिटेल्स है मांगता है, सबको बेसिक डिटेल्स आपको फिल करना है। फिल करने का देखिए आपको घर में रहते हो, ओनर हो या रेंट में रहते हो, सारा फिल करना है। पैसे किस लिए चाहिए आपको कुछ भी यहाँ रीजन लगा देना है, ठीक है, जो लोन किस वजह से आपको लोन लेना है, ठीक है, इसके अंदर से आपको चूज कर देना है। चूज करने का तो आपको नेक्स्ट में जैसे क्लिक करेंगे दोबारा से आपको केवाईसी करना है। केवाईसी क्या है, आपका आधार कार्ड का ओटीपी आएगा, ओटीपी फिल करेंगे, केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। देखिए आधार कार्ड में जैसे नंबर डालेंगे, आधार कार्ड जो नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी जैसे फिल करेंगे आपका केवाईसी सक्सेसफुल हो जाएगा। कभी कभी देखिए आधार कार्ड का जो ओटीपी बहुत लेट में आता है, आपको री ओटीपी फिर से करेंगे, ओटीपी आ जाएगा। करने के बाद देखिए फिर से देखिए आधार कार्ड में जैसे ओटीपी आएगा, ओटीपी जैसे फिल करते ही आपका सारा डिटेल्स ले लेगा। यहाँ पर सारा देखिए आधार कार्ड में जो भी आपका डिटेल्स होगा सब कुछ यहाँ ऐड हो जाएगा। ऐड होने का तो आपको सिर्फ चेक करना है, नेक्स्ट में फिर से क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे देखिए इस तरह से केवाईसी भी कंप्लीट हो जाएगा कुछ ही मिनटों के अंदर, ठीक है। केवाईसी कंप्लीट हो चुका है। अभी नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, आपको लोन लेने के बाद आपको देखिए देखिए केवाईसी जैसे कंप्लीट हो जाता है सारा डिटेल्स आ जाएगा, आधार कार्ड में जो भी डिटेल्स होगा सब कुछ यहाँ पर देखने लगेगा। आपको नेक्स्ट क्या है, अपलोड डॉक्यूमेंट्स लिख रहा है, सेल्फी आपको फर्स्ट देना है, ठीक है। टेक सेल्फी में आपको क्लिक करना है, क्लिक करने का तो आपको सेल्फी एक खींच लेना है, उसका अपलोड कर देना है। जैसे डन हो जाएगा, देखिए सेल्फी भी अपलोड हो रहा है। सेल्फी जैसे अपलोड कंप्लीट हो जाता है, देखिए नेक्स्ट प्रोसेस मैं बता देता हूं आपको क्या करना है होगा। आपको देखिए सारा डिटेल्स आ जाएगा। पहले आपने जो भी फिल किए थे आपको रिव्यू चेक करना है, सब कुछ कंप्लीट है, आपका नाम, आपका फैमिली का नाम और जो भी लोन ले रहे हो, जो फाइनेंस कंपनी आपको लोन दे रही है यहाँ देखने लगेगा। और कितना मंथ का ईएमआई बन रहा है, कितना पैसे अपने बैंक अकाउंट में मिले, कितना चार्जेस आपको देना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, यहाँ सारा कुछ देखने लगेगा, ठीक है। उसमें नेक्स्ट में फिर से क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक कर देंगे यहाँ देखिए अमाउंट, फाइनल अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में इतना पैसे मिलने वाली है और देखिए पैसे जो है कितना मंथ का ईएमआई बनेगी, ठीक है। इतना करते ही आपको बैक कर देना है। बैक कर देंगे, देखिए यहाँ पर पहला जो है एप्लीकेशन स्टेटस में आ जाएंगे, जो कि एप्लीकेशन आपका बन चुकी है। नंबर टू में देखिए डॉक्यूमेंट आपने सब कुछ कंप्लीट कर चुके हैं, इन प्रोसेस दिखा रही है। कुछ ही मिनटों के बाद आपको फिर से बैक कर देना है, रिफ्रेश कर देना है। कुछ ही मिनटों के बाद ये इन प्रोसेस जो है कंप्लीट हो जाएगा। देखिए नंबर थ्री पे जो है ऑटो डेबिट, मैंने इससे भी पहले पैसे ले चुका था पाँच हज़ार रुपये, इसलिए मुझे ऑटो डेबिट करना नहीं पड़ा। आपको देखिए फर्स्ट टाइम आएंगे तो ऑटो डेबिट जो है आपको नेट बैंकिंग या जो भी बैंक होगा, नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड होगा, डेबिट कार्ड का सारा डिटेल्स डालेंगे, ओटीपी एक आएगा, वन रुपीज डेबिट होगा और ऑटो डेबिट सेट हो जाएगा। देखिए प्राइवेट बैंक बिल्कुल मत कीजिए ऑटो डेबिट, क्योंकि उसमें भी ईएमआई में जो पैसे आपका बैंक अकाउंट में पैसे नहीं रहेंगे तो चार्जेस बहुत ज़्यादा लगता है। आपको गवर्नमेंट बैंक रखना है ऑटो डेबिट के लिए, आपको पैसे जो है चार्जेस बहुत कम लगेगा। देखिए मेरा जो है ऑटो डेबिट जो नाचो है कंप्लीट हो चुका है। नीचे देखिए आपको फिर से देखिए रिव्यू एंड सबमिट एग्रीमेंट, देखिए यहाँ फाइनल प्रोसेस क्या है, आपको जो भी फिल किया थे ये एप्लीकेशन आपका रिव्यू में जाएगी, तब फाइनल होके पैसे अपने बैंक अकाउंट में मिलेगी। ठीक है, चार प्रोसेस दिखा रही है, अभी नंबर चार प्रोसेस में अटका हूँ। पांच नंबर जो प्रोसेस है आपको फाइनल अपने बैंक अकाउंट में पैसे मिल जाएगी। देखिए इसमें रिव्यू now में क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे सारा डॉक्यूमेंट जो है पीडीएफ फाइल में बन के आ चुका है। सब कुछ देखना है आपको, कंप्लीट करना है। नीचे नीचे जैसे देखेंगे वहाँ नीचे एक बटन आएगा तो आपको वहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। देखिए मैं कंप्लीट करता हूँ, देखिए आपको रिव्यू नाम है, इस तरह से क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पर सारा डॉक्यूमेंट बन के आ चुका है। आप जो जो ना फील किया था कितना अमाउंट आपको मिल रही है, कितना लोन अमाउंट रेंट ऑफ इंटरेस्ट लग रही है। नीचे जैसे आएंगे देखिए नीचे नीचे जैसे आएंगे साइन इन एग्रीमेंट, उसमें आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे जिस नंबर पे आपका मनी भी होगा उस नंबर पे आपका ओटीपी ऑटोमेटिक आ जाएगा, फील हो जाएगा, तो आपका साइन इन कंप्लीट हो जाता है। जैसे कंप्लीट हो जाता है देखिए यहाँ पर सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। आपका लोन जो है अप्रूवल भी मिल चुकी है और डॉक्यूमेंट साइन इन हो चुकी है, सब कुछ कंप्लीट हो चुकी है। देखिए यहाँ पर नीचे लिखा है मनी ट्रांसफर टू बैंक, जो भी आपने बैंक अकाउंट वहाँ सेट किए हो गए उसी बैंक अकाउंट में कुछ ही मिनटों के अंदर पैसे मिल जाती है। अभी देखिए यहाँ प्रोसेसिंग दिखा रहे हैं, मुझे बैंक अकाउंट में पैसे ऑलरेडी मिल चुकी है। मैंने रिफ्रेश करके फिर से बैंक अकाउंट ओपन किया था, देखिए मेरे बैंक अकाउंट में पैसे ऑलरेडी हैं। कॉन्ग्रेचुलेसन, सक्सेसफुली मुझे पैसे मिल चुकी है। लेकिन देखिए कुछ ही मिनटों के बाद मैसेज आता है, थोड़ा सा लेट में आता है। देखिए यहाँ पर देखिए मनी ट्रांसफर टू बैंक हो चुके हैं। अभी देखिए कुछ हॉलीडे होगा, कुछ संडे होगा तो रात समय होगा तो आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है। लेकिन मैं जो बैंक वर्किंग डे में टाइम में किया था, मुझे पाँच मिनट के अंदर मेरे बैंक अकाउंट में पैसे मिल चुके हैं। देखिए देखिए प्ले स्टोर में जितना सारा LOAN APP है, बहुत सारा LOAN APP है, आपको दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार लोन अमाउंट मिल जाती है। लेकिन छः मंथ या पाँच मंथ या तीन मंथ का ईएमआई कन्वर्ट हो गए आपको पेमेंट करना पड़ता है। लेकिन मनी व्यू ऐप ऐसा है, आपको पंद्रह हज़ार लोन में भी 9 मंथ का ईएमआई कन्वर्ट हो जाएगी, आपको आराम से इजीली पैसे पे कर सकते हो। बहुत ही इंटरेस्ट कम है और इसको पेमेंट करना बहुत आसान है। देखिए आपको पाँच तारीख को लास्ट डेट हर महीने रहता है। आप पाँच तारीख को जब अकाउंट में पैसे नहीं रहती है तो आपको छः तारीख के पैसे पेमेंट कर दोगे, कुछ भी लेट फीस चार्जेस नहीं लगेगी। उसके बाद आप छः तारीख को पेमेंट नहीं करते हो तो आपको चार्जेस अलग से लगेगी, लेट फीस चार्जेस जो भी बैंक ऐड हुआ होगा लेट फीस उसमें भी अलग से ऐड होता रहेगा। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.